हेलो फ्रेंड, मैं हूँ Archana Archana kitchen and blog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, आज हम जो bel ka sharbat बनाएँगे ये बिल्कुल अलग तरह से बनाएँगे। आप इसे एक बार बना करके कम से कम 15 से 20 दिनों तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं या फिर उससे ज़्यादा महीना भर भी ये चल सकता है। तो इसे बनाने की विधि क्या है, चलिए इसे हम देखते हैं। तो सबसे पहले आप अपने बेल से गूदे को निकाल लीजिएगा। हम एक बेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप यहाँ पर तीन, चार, पाँच जितना भी चाहें दस ले सकते हैं। मतलब अगर आप किसी ओकेज़न के लिए बना रहे हैं तो यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा आप गूदे का इस्तेमाल कर सकते हैं, बेल का। और फिर बेल के गूदे निकालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस उतना ही डालना है कि हमारा ये जो बेल का गूदा है ये इसमें अच्छी तरह से मतलब कि डूब जाए बस। और फिर उसके बाद इसे हम कम से कम आधा घंटे के लिए इस तरह से पानी में भिगो करके रखेंगे। तुरंत नहीं मसलेंगे, नहीं तो फिर मतलब तुरंत मसलने से उतनी जल्दी उतनी अच्छे से नहीं निकलता है इसका गूदा। और थोड़ी देर फुला करके रख देंगे ना तो ये एकदम मिनटों में इसमें इसका जो गूदा है रेसे से बाहर निकल जाता है। आधा घंटा हो गया था। आधे घंटे के बाद इस गूदे को हम थोड़ा सा कलछी से इस तरह से खपच खपच कर दे रहे हैं, खाप दे रहे हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पर भी आपको अपने हाथों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि जब bel ka sharbat जब से इसमें हाथ नहीं लगाइए तब तक तो मतलब bel ka sharbat बन ही नहीं पाता अच्छा वाला कहिए तो। इसलिए आप अच्छे से अपने हाथों को धुल लीजिएगा और फिर उसे आ, मसल लीजिएगा हाथों से। और एक स्टेनर लीजिएगा और इसका सारा गूदा आप मतलब निकाल लीजिएगा छन्नी की सहायता से। आज पूरा गूदा आप निकालेंगे ना तो बहुत मतलब कि हल्के हाथों से इसे दबाइएगा, और नहीं तो क्योंकि बीज इसमें ना बहुत छोटे-छोटे देखेंगे ना सरसों के दाने जैसे बीज होते हैं, तो जब आप बहुत ज़्यादा रगड़ करके आप गूदा निकालेंगे ना तो आपके शरबत में थोड़ी सी करवाहट आ जाएगी, इसलिए हल्के हाथों से इस्तेमाल करिएगा। और गूदा निकालने के बाद ये जो हमारा रेशा बच जाता है इसे फेंकना नहीं है, इसे भी आप इस तरह से थोड़े पानी में डाल करके छोड़ दीजिएगा, या फिर तुरंत भी आप इससे मतलब शरबत बना सकते हैं। इतने में कम से कम तीन से चार गिलास अभी आपका शरबत बन जाएगा। तो उस बे, मतलब bel ka sharbat बनाने का जो विधि है वो मैंने बहुत पहले ही आप लोगों के साथ शेयर कर दी थी। और फिर जो हमारा ये गूदा है, जो पल्प हमने निकाला था ना, उसे एक कढ़ाई में लेंगे और यहाँ कम से कम मतलब कि कटोरी से कहिए एक कटोरी भर करके यहाँ पर आपको चीनी लेना है, या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी लेना है। तो आप उस हिसाब से अपने मतलब जितना आपको ज़रूरत होगा चीनी ले लीजिएगा और उसे हम तब तक पकाएँगे कि इस तरह से देखिए बदका ना लगने लगे। देखिए इस तरह से जब बदका लगने लगेगा ना तो हमें क्या करना है कि गैस को कर देना है बंद। तो पूरा मतलब शुरू से बताती तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और आप लोग वीडियो देखते नहीं हैं तो आप ख्याल रखिएगा कि आपको इतना पकाना है कि इसमें एक उबाल मतलब अच्छे से बदका लगने लगे, जैसे कि आप गुड़ पकाते हैं। फिर उसे हम ठंडा होने देंगे। जब तक वो ठंडा होगा हमारा तो ये जो हमने ये रेशे को पानी में भिगो करके रखा था ना, उससे भी हमने देखिए मतलब कि ये शरबत बना लिया है। और यहाँ पर अभी हम चीनी डालेंगे। आपको जितना मीठा रखना होगा आप रख सकते हैं। मैं कम डाल रही हूँ मीठा क्योंकि मैं कम मीठा मतलब इसे पीऊँगी। और फिर उधर देखिए मतलब मेरा जो ये गुदा था, जो हमने अभी पका करके रखा था बेल का पल्प तो वो एकदम ठंडा हो गया था। तो उसे आपको इस तरह से एक जार में या फिर बाटल में किसी भी चीज़ में आप इस तरह से भर करके रख सकते हैं इसे। तो ये महीना भर नहीं ख़राब होगा फ्रेंड, लेकिन इसे प्रॉपर फ्रिज में ही रखिएगा, बाहर नहीं रखिएगा। और जब आपको पीना हो तो आप इसका शरबत बना सकते हैं। कैसे बनाएँगे वो भी अभी मैं बता रही हूँ। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो आज की हेल्पफुल लग रही होगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर न्यू होंगे तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा। मैं इसी तरह की आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियो लेकर के आती रहती हूँ और आगे भी आती रहूँगी। तो मैंने इस गिलास में थोड़ा से मतलब कि ये बर्फ़ के टुकड़े डाल दिए हैं और इसमें करीब चार चम्मच के लगभग आपको ये पल्प डाल देना है। और फिर जो है कि आप चाहें तो इस यहाँ पर नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेल का शरबत ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। उसमें कुछ भी आपको चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है और अगर आपको थोड़ा मतलब चटपटा सा फ्लेवर चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा नींबू, थोड़ा सा काला नमक डाल सकते हैं। तो मेरा ये देखिए बन गया है शरबत। तो अभी एक और विधि बताने वाली हूँ, क्योंकि बहुत घरों में ना बच्चे बेल का शरबत नहीं पीते हैं, लेकिन आइसक्रीम बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो मतलब कि थोड़ा सा आप बच्चों को अगर बेल नहीं खाते तो क्या से आइसक्रीम तो हर बच्चे खाते हैं, तो आप उन्हें इस तरह से आइसक्रीम की तरह भी बेल का शरबत मतलब पिला सकते हैं, खिला सकते हैं। तो मेरे पास आइसक्रीम मतलब वो नहीं था, मेकर नहीं है, तो मैं इसी तरह से छोटे गिलास में आपको एक जमा करके दिखा दे रही हूँ कि खा भी लो, पी भी लो। तो बच्चे स्कूल से आएँ तो उन्हें तुरंत बना करके आप इस तरह से दे सकते हैं। इतनी ज़्यादा गर्मी है और आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं तो आइसक्रीम भी खा सकते हैं। तो ये देखिए हमारा रेडी है। तो मैं भी थोड़ा सा इंजॉय कर लेती हूँ और आप लोगों को टेस्ट बता देती हूँ। तो जब तक मैं ये वीडियो बना रही थी तब तक मेरा ये आइसक्रीम भी जम करके रेडी हो गया था। तो इसे भी आप लोग देख लीजिए और वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड।
तो देखिए लुक वाइज कितना अच्छा लग रहा है ना ये, और वीडियो पसंद आती है तो शेयर भी कर दीजिएगा। एक मुझे आप लोगों के प्यार, मोहब्बत, शेयर हर एक चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है फ्रेंड। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.